आप देखो यहाँ पे ये नीचे की तरफ गिरेगा तो नीचे की तरफ गिरने पर क्या हो रहा है, ये वाला लॉट जो है इसके अंदर मुझको प्रॉफिट बढ़ने चालू हो जाएंगे, ठीक है। प्लस ये नीचे की तरफ गिरेगा तो इसमें मुझे लॉस दिखने चालू हो जाएंगे, बट मेरा जो लॉस है वो उतना ही रहने वाला है सात हज़ार के आसपास का। ये बात ध्यान रखना, क्यों रहने वाला है मैंने दोस्तों ये बातें मैं कई बार बता चुका हूँ कि अगर आपको trading में भी जीतना है ना, तो trading में भी आपको अगर लड़ाई जीतनी है तो साइकोलॉजी के बेस पर ही आप जीत सकते हो। अब साइकोलॉजी के बेस पे कैसे जीत सकते हो उसको समझो। मैंने आपको बताया था काउंटर ट्रेड स्ट्रैटेजी के बारे में। बेसिकली मैं ये चीज़ें ना दिखाना नहीं चाहता ज़्यादा। रीज़न इसके पीछे ये है कि जिसको समझ में आना होता है, लाइक एजुकेशनल कंटेंट के अंदर एजुकेशन है या नहीं है, वो समझ जाता है। बाकी ये सारी चीज़ें दिखाने की हो जाती है कि देखो भाई ऐसा हुआ, बट काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो देखने के बाद ही समझ पाते हैं, इसलिए ये चीज़ें मैं दिखा रहा हूँ। समझो कैसे क्या क्या चीज़ें होती है। मैंने आपको बताया था काउंटर ट्रेड के बारे में, आपको दिखाया था लास्ट डे ट्रेड की बात करें तो अप्रॉक्स कह सकते हो ट्वेल्व थाउजेंड के आसपास का यहाँ पे हमको लॉस दिखाई दे रहा था। रीजन क्या था कि इतना ही प्रॉफिट हमने काउंटर ट्रेड में अपना बुक कर चुके थे। क्लियर। आज वो जो प्रॉफिट था वो तो बुक हुआ ही हुआ, जो लॉस था वो रिकवर होकर कितने पर आ गया है, टोटल सेवन थाउजेंड के ऊपर आकर खड़ा हो गया है। कैसे, आइए मैं समझाता हूँ। यहाँ पे बहुत ही सिंपल स्ट्रैटेजी यूज की गई। लाइक हमने दो चीजों को ऐड किया यहाँ पे। सबसे पहले ऐड किया हमने काउंटर ट्रेड। ध्यान से समझना, बहुत सारे लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं काउंटर ट्रेड पे और I wish वो खुश भी होंगे, क्योंकि ये स्ट्रैटेजी केवल निफ्टी बैंक निफ्टी पे आप कहने लगे इंप्लीमेंट करने के लिए पॉसिबल ही नहीं है। ये स्ट्रैटेजी केवल और केवल यूएसडी आईएनआर पे ही इंप्लीमेंट की जा सकती है, ना ही किसी अदर पेयर पे इंप्लीमेंट की जा सकती है। ये बात सुन लीजिएगा। सेकंड चीज आती है, हम लोग जो यहाँ पे यूज कर रहे हैं वो है हमारी जोन स्ट्रैटेजी। ठीक, काफी सारे लोग ये कह रहे हैं कि जोन स्ट्रैटेजी, जोन स्ट्रैटेजी कैसे निकलती है, बिल्कुल नंबर निकाल के बताओ। भाई मैं बच्चों की तरह बता चुका हूं यार, इतने प्यार से समझाया कि मालिक अगर कोई इंसान चार साल से जिम जा रहा है और आप सोच रहे हो कि मैं एक ही मंथ के अंदर उस चार साल वाले इंसान को हरा दूंगा, तो आप बहुत बड़ी गलती, बहुत बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है आपको। trading में भी यही होता है, ठीक है। तो ये बात समझिए। जैसे आज की मैं बात करूं, आज मैंने क्या किया, यहाँ पे हम चलते हैं। मैंने यहाँ अप्रैल के मंथ पे चल लेता हूँ, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि हम लोग कुछ इंडिकेटर यूज कर रहे हैं, जिसमें से वी वेब एक इंडिकेटर है केवल आइडेंटिफाई करने के लिए कि मेरी एंट्री सही जगह पे हो रही है या एग्जिट सही जगह पे हो रही है, मुझे आइडेंटिफाई हो जाए। मैंने यहाँ पे फाइव मिनट का टाइम फ्रेम चूज किया। मैं इसको और भी छोटा कर देता हूँ अगर आप चाहें तो, बाकी मैं दिखाने के लिए। सबसे पहली बात, आज जब मॉर्निंग में मैंने काम किया, लाइक जोन स्ट्रैटेजी की बात करते हैं। सबसे पहले जोन स्ट्रैटेजी केवल और केवल इंट्राडे पे वर्क करती है, केवल और केवल इंट्राडे पर, पहला पॉइंट। दूसरी चीज आती है करती कैसे है। भाई हमने क्या किया, हमने आइडेंटिफाई किया सुबह कि हमारा लो जोन क्या हो सकता है, ठीक। हमारा लो जोन निकल कर आया 83.3400। चलो जी, ऐसे ही हमने आइडेंटिफाई किया ऊपर का हाई जोन, ठीक। हाई जोन हमारा निकल कर आया 83.45 ज़ीरो ज़ीरो एंड हमारा जो मैग्नेटिक जोन है, मैग्नेटिक जोन बहुत ही अच्छे से काम करता है। मैग्नेटिक जोन आपको एक पिक्चर दे देता है कि देखो मार्केट कहीं भी जाए आज पूरे दिन इस पर्टिकुलर जोन में घूमती रहेगी। मतलब इस पर्टिकुलर ये वाली जो जगह है ना मार्केटिंग जोन, ये मैग्नेटिक जोन, यहाँ पर प्राइस आता रहता है। अभी भी आप देखोगे ना मूवमेंट नीचे की तरफ होती, यहाँ पे आप देखो कैंडल जो बनी है, ये वाली कैंडल थी आज का लोअर प्राइस, ठीक। इसका लोअर प्राइस जरा आप यहाँ पे चेक करो, आप खुद ब खुद कहोगे काम कैसे हो रहा है कैसे नहीं हो रहा है। अब ये कोई जादू नहीं है। और ये मैं फिर बोलना चाहूंगा, ये एक देश की करेंसी है, इसको कोई भी मैनिपुलेट नहीं कर सकता। इस बात को पहले ही अपने दिमाग में रख लिया जाना चाहिए। यहाँ पे हमने देखा कि भाई कैंडल बनी कौन सी वाली, ये वाली कैंडल थी लाइक दस बज के पैंतीस मिनट की। इसका जो लोअर प्राइस था वो कितना था, 83.3500। और हमारा जो लोअर जोन था कि भाई जहाँ पे हम कह सकते हो अपनी एंट्री कर सकते हैं, काफी सारे लोग पेपर ट्रेड कर रहे होंगे, काफी सारे लोग दो चार लॉट में रियल में काम कर रहे होंगे, आपकी पर्सनल चॉइस है। तो यहाँ पर अगर एंट्री होती तो हम क्या करते, यहाँ पर अगर हमारी एंट्री होती तो हम नॉर्मली यहाँ तो यहाँ पे बाय ट्रेड एक्टिवेट करते, बट हम तो यहाँ पे काउंटर ट्रेड लेके बैठे हैं। काउंटर ट्रेड में क्या होता था, लाइक लोअर जोन पे जाने पर सेल को एग्जिट कर देते हैं एंड अगेन वेट करते हैं। तो यहाँ पे ध्यान देने की बात है, अगर मार्केट नीचे की तरफ आती, नीचे की तरफ आने पर हम क्या कर सकते थे, जो हमारी बाय वाली ट्रेड थी उसको या तो एवरेज कर सकते थे, फर्स्ट पॉइंट। दूसरी चीज़ आती है, मार्केट यहाँ ना रुक कर ऊपर की तरफ चलना चालू हो गई। ऊपर की तरफ मैंने देखा मेरा मैग्नेटिक जोन ये है, मार्केट यहाँ तक आनी चाहिए। आप देखोगे एक चीज़ नोटिस करना, आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कई साल से trading कर रहे होंगे, भाई आप ये तो नोटिस कर ही सकते हो। यहाँ पे आप नोटिस करो, आपको खुद सोचकर दिखाई देगा यहाँ पे कि हाँ सच में काम होता है नहीं होता है। सबसे पहली बात, मार्केट खुलते ही मैग्नेटिक जोन, जो मैग्नेटिक जोन है यहाँ पर आकर रुकी, ठीक है, 8340 40 करके मैग्नेटिक जोन था। अगेन वापस जाके यहाँ पे टच किया, ठीक, अगेन यहाँ पर जाके टच किया, ठीक, अगेन यहाँ पे टच कर रही है। करने के बाद में, ब्रेक करने के बाद में अपने हाई जोन की बात करें, सो मैंने यहाँ पे क्या किया था, मैंने बेसिकली जब मेरा बाय साइड पे ट्रेड ऑलरेडी पड़ा हुआ था, ठीक है, मेरा बाय साइड पे ट्रेड पड़ा है, आप देखो यहाँ पे क्या है, रिकवरी की बात करें, इन्फो में जाता हूँ, सैंतीस सौ की रिकवरी तो हो ही चुकी थी। अब क्या है, मैंने इसके अंदर ना सैंतीस सौ रुपये की रिकवरी हुई है वो प्लस टू थाउजेंड ये ट्रेड डाली है, ये ब्लॉक हो गया, तो सैंतीस सौ टू थाउजेंड घटा देंगे ना तो वही अप्रोक्स सात हजार का ये हो गया। तो उस हिसाब से यहाँ पे बीच में गैप बन गया। अब क्या है, कल अगर मार्केट यहाँ पे मैंने सेल कर रखा है और सेल मैंने कहाँ पे किया है 8344, जबकि मेरा हाई कौन सा है मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ। जो मेरा हाई मैंने सेलेक्ट किया था 8345। आप कहोगे ऐसा क्यों, मैंने इसलिए किया क्योंकि आज का जो मैंने लेवल निकाले उसमें 10 पैसे, लाइक एक पैसे की मूवमेंट जो थी ऊपर नीचे से कम जा रही थी, तो इसलिए मैंने ये चीज़ें की। चलो जी यहाँ पे जाते हैं। यहाँ पे आने के बाद आप देखोगे तो ये मेरा हाई जोन था, मैंने 44 पे एंटर कर लिया। चलो जी 44 पे क्या हुआ, मैंने 75 लॉट को बांध दिया। अब क्या होगा, अब मार्केट अगर ऊपर से नीचे की तरफ आती है, अब मार्केट यहां से यहां तक के था ना, मेरे बाय तो ऑलरेडी पड़े हुए थे, तो बाय वाले 75 लॉट ऊपर तक आए, ठीक, बाय का प्रॉफिट जो आना था वो आ गया यहाँ पे, क्लियर। अब क्या है, मैंने यहां से इसको बांध दिया, मैंने इसको सेल के साथ में बांध दिया। बांधने पर क्या होगा, अब यहां से नीचे की तरफ जब ये चलेगा, और कहां तक चलेगा ये, ये मेरा 83.34 यहां पर आएगा। मैं क्या करूंगा, ये वाली सेल वाली ट्रेड को मैं क्या करूंगा, मैं इसको एग्जिट कर दूंगा। इससे होने वाला क्या है, ध्यान से समझना, इससे होगा ये मेरे भाई, जो ये वाली ट्रेड चल रही है ना, आपको ये दिख रहा है 2600 का प्रॉफिट दिख रहा है इसके अंदर अभी। मैं कहता हूं कल को मार्केट गैप अप खुल जाए, बहुत ऊपर चली जाए, 50 पैसे ऊपर चली जाए, आप कहोगे नुकसान हो गया। मैं नहीं कह रहा नुकसान हो गया, क्यों नहीं कह रहा समझो भाई, मैंने तो बांध दिया ना, अब मुझे टेंशन नहीं है, मुझे कोई भी टेंशन नहीं है कि मार्केट कहीं भी जाए। अगर मार्केट कल को सोचो साइडवेज रहती है जहां पर आज खड़ी है तो भी मुझे कोई दिक्कत नहीं है। क्यों? कल के जब मैं अपना जोन स्ट्रेटेजी इंप्लीमेंट करूंगा और देखूंगा कि मेरा लोअर जोन ये है, मेरा हायर जोन ये है और मैग्नेटिक जोन ऊपर है, तो हाई प्रोबेबिलिटी है मार्केट ऊपर की तरफ जाएगी। तो मैं क्या करूंगा, अपनी सेल वाली ट्रेड को वहां पर एग्जिट कर दूंगा, ठीक, और बाय वाली को खुला छोड़ दूंगा, मालिक जा जी ले अपनी जिंदगी। इसी तरीके से अगर सोचो लाइक ये तो ऊपर की तरफ मैग्नेटिक जोन निकला, अब कल मार्केट खुलती है और मार्केट खुलने पर मुझे दिखाई दिया मेरा लोअर जोन ये है, ठीक, इस जोन पर, और यही मेरा मैग्नेटिक जोन है। मैग्नेटिक जोन बेसिकली कह सकते हो एक साइकोलॉजिकल हमारा लेवल होता है, साइकोलॉजिकल जगह होती है। और बहुत सारे लोग कहेंगे कैसे कैसे, देखो ये एक्सपीरियंस बेस्ड काम होता है, मैं कोई इसको कैलकुलेशन तो दिखा नहीं सकता ना। यहाँ पर क्या है, मैग्नेटिक जोन है। अब क्या हुआ, मार्केट जब यहाँ पर खुली है तो मुझे पता लगा कि मार्केट को नीचे की तरफ खिसकना चाहिए, तो उस कंडीशन में मैं क्या करूंगा, मैं वेट करूंगा और सेल वाली ट्रेड को एक्टिवेट रखूंगा, तब तक एक्टिवेट रखूंगा जब तक या तो लोअर जोन टच ना हो जाए या मैग्नेटिक जोन पे आके सेल वाली ट्रेड का मैक्सिमम प्रॉफिट एग्जिट कर दूंगा। और बाय साइड पे मेरी ट्रेड पड़ी हुई है, कहां पड़ी हुई है, बिल्कुल लोअर जोन पे आके। सो उस जगह पे मैं वेट करूंगा कि मार्केट या तो साइडवेज रहे, जो कि रहेगी, क्यों, मैग्नेटिक जोन उसी जगह पर पड़ रहा है, या फिर मार्केट ऊपर की तरफ आ जाए, कोई मूवमेंट आ गया, अगर कोई न्यूज आ गई, तो उस कंडीशन में यहां जब मार्केट आ जाएगी तो फिर से मैं अपनी सेल वाली ट्रेड को फिर से एक्टिवेट कर दूंगा, जो कि मेरी बाय वाली रिकवरी थी वो बहुत ही जल्दी कंप्लीट हो जाएगी। यहां तक की बातें I wish clear हो गई होगी। अब आगे की बातें समझो। ये अप्रैल मंथ का चार्ट है। अब यहाँ पर अगर कोई इंसान बिल्कुल नया है, नया मतलब कह सकते हो उसने पीछे बैक एंड में कोई भी ट्रेड नहीं डाली है। देखो मैं बहुत ही ईजी वे में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, फिर भी कुछ गड़बड़ आ जाए ना तो मुझसे पूछ लेना, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एंड मेरे नंबर पे व्हाट्सअप जरूर कर सकते हो, कॉल करोगे तो कभी-कभी मैं कॉल नहीं उठा पाता हूँ मेरे भाइयों, आप समझ सकते हो बहुत सारी कॉल्स होती हैं एंड किसी की कॉल उठाई तो बातें बहुत लंबी हो जाती है। तो आप यहाँ पे समझो, यहाँ पर क्या है, अगर कोई इंसान पीछे से कोई ट्रेड नहीं करके आ रहा है, ठीक है, उसने आज ही स्टार्टिंग की है और आज 27 तारीख है, सुबह मार्केट 9 बजे खुलेगी, उसने बोला भाई आज का लो जोन हमारा ये है, उसने बोला मेरा आज का हाई जोन ये है एंड मेरी मैग्नेटिक जोन जो है वो ये है, ठीक, ये चीजें हो गई, ये हो गया हमारा काम करने का तरीका। चलो जी, अब हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले मार्केट खुलने से पहले 8:45 पर आपने ये सारी चीजें आइडेंटिफाई कर ली। करने के बाद में आप क्या करोगे, एक आफ्टर मार्केट ऑर्डर लगाओगे। आपने बोला एक लिमिट ऑर्डर लगाना चाहता हूँ, किस चीज़ का लिमिट ऑर्डर कि भाई मेरा ना अगर नीचे की तरफ प्राइस आ जाए, यहाँ पे आ जाए, ठीक, देखो ये बिल्कुल करेक्ट जगह हो गई एंट्री करने के लिए, कॉमन सी बात है। तो हम यहाँ पे बाय करने की बातें कर रहे हैं, बाय करेंगे भाई मैंने 10 लॉट में बाय करना चाहता हूँ।
अगर ये एक्टिवेट हुआ तो बहुत अच्छा। क्यों अच्छा? क्योंकि आपको बिल्कुल सही जगह पर एंट्री करने की अपॉर्चुनिटी मिल गई। चलो जी तालियां। अब मैं कहता हूं ये टच नहीं हुआ तो, तो क्या करेंगे जी? तो भी यहाँ पे गेम खेल सकते हैं। कैसे खेल सकते हैं मैंने आपको बताया। आपको क्या करना है, जब आपने देखा ये टच नहीं हुआ, मार्केट ऊपर की तरफ आ रही है, तो अपने हाई जोन के पास आने पर, यहां आने पर, अब ट्रेड अपॉर्चुनिटी कहां बनेगी? यहां नहीं बनेगी, ट्रेड अपॉर्चुनिटी यहां बनेगी। आप कहोगे ये कैसे बन सकती है? बन सकती है मेरे भाई, सोचो, बुद्धि का सदुपयोग करो। कैसे? आपने देखा मार्केट अपने हाई जोन पर आ गई, ठीक। हाई जोन पर हमने बोला हुआ है कि हमारा रूल है, रूल ये है कि हम लोग कभी भी सेल ट्रेड एक्टिवेट नहीं करेंगे। सेल ट्रेड क्यों एक्टिवेट नहीं करेंगे? क्योंकि यूएसडी आईएनआर का जो ट्रेंड है वो क्या है, अप साइड पे रहता है, ठीक है। अगर मैंने यहाँ पे सेल कर दिया और वो ऊपर की तरफ भाग गया तो भाई मेरे पास में इतने पैसे नहीं होंगे कि मैं उसको एवरेज करता रहूं, क्योंकि नीचे गिरने पर तो एवरेज करना पॉसिबल है। क्यों? ओवरऑल ट्रेंड अप है, बट ऊपर की तरफ ट्रेंड के अगेंस्ट जाकर ट्रेड करने के बाद में तो फंसना बहुत ही ईजी हो जाएगा, तो वहां पे तो मैं आपको एडवाइस नहीं दूंगा ना कभी भी ऐसी। इसलिए हम रूल नंबर वन को फॉलो कर रहे हैं कि हम यहाँ पे बाय एंड सेल ट्रेड दोनों एक्टिवेट करेंगे। आप कहोगे ये कैसे? भाई ये ऐसे कि अगर अभी मंथ चल रहा है, मान लो अप्रैल चल रहा है, मान लो क्या मार्च चल रहा है, अभी अप्रैल आ गया है, तो अप्रैल मंथ को पास वाले को हम क्या करेंगे, पास वाले को हम सेल करेंगे, ठीक। और इससे अगले मंथ को जो कि मई पड़ता है, मई को हम क्या करेंगे, बाय करेंगे। इसके पीछे का कारण बड़ा सिंपल सा है। आपने अपने हाई जोन के ऊपर अगर पोजीशन बनाई है, हाई जोन पे आपने बाय सेल एक्टिवेट किया, जब मार्केट यहाँ पर है और मैग्नेटिक जोन नीचे है और हमारा लोअर जोन भी अभी नीचे है, सो हाई प्रोबेबिलिटी होगी कि वो उसको फॉलो करे। अब फॉलो करेगा तो क्या होगा, मार्केट नीचे की तरफ गिरेगी। मार्केट, माफ कीजिएगा तबीयत खराब है इसलिए आवाज थोड़ी डाउन हो रही है, बट मेरी बातों को समझना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। <coughs> यहाँ पर क्या है, बाय वाली ट्रेड होगी, नीचे की तरफ आएगी, नीचे की तरफ आने पर मान लो ये हमारा लोअर जोन है तो यहाँ पे मुझको लॉस दिखाई देगा, ठीक। मान लीजिए चार हजार का लॉस दिख रहा है यहाँ पे। इसी तरीके से मेरे भाई जब नीचे की तरफ ये आएगा तो आपने सेल वाली साइड पर भी आपको क्या होगा, सेल वाली साइड पे आपको प्रॉफिट दिखाई देगा। मान लीजिए चार हजार का ही प्रॉफिट दिखाई देगा, क्योंकि सेम ही दिखाई देगा ना, सेम ट्रेड है, सेम क्वांटिटी है, सेम मूवमेंट हुआ है, सेम मूवमेंट के साथ में सेम ही प्रॉफिट दिखेगा। चलो जी, अब क्या हुआ, आपने जब बॉटम लाइन आ गया, हमारा लोअर जोन आ गया, जहां पर आप ऑलरेडी ट्रेड लेने वाले थे ना, आप तो बाय वाली ट्रेड लेने वाले थे, तो आपने यहाँ पे सेल को एग्जिट कर दिया और बाय को यहाँ पे खुला छोड़ दिया कि मालिक जा जी ले अपनी जिंदगी, ठीक है। तो ये तरीका हुआ, ऐसे भी ट्रेड ली जा सकती है। कोई कहे कि लोअर लोअर तो टच नहीं हुआ जी, अजी हाई तो टच हो गया, आप यहाँ गेम खेल जाओ। काफी लोग कहेंगे चार हजार का लॉस तो दिख रहा है ना। अरे मेरे भाई चार हजार का प्रॉफिट तो बुक कर चुके हो, घबरा के रहे हो, आपकी एंट्री बिल्कुल फ्रेश ही तो हुई है, यहीं तो एंट्री हुई है। ध्यान से देखो तो, ध्यान से समझो, आपने चार हजार का प्रॉफिट तो बुक कर लिया ना, तो चार हजार का लॉस दिख रहा है, वो तो रिकवरी होते हुए जो ऊपर की तरफ आएगा तो वो तो आपका बोनस पॉइंट हुआ ना। चार हजार आपको लॉस हुआ कहां, मुझे ये बताओ।
आप ध्यान से समझो यहाँ लॉस हुआ कहाँ। आपने ट्रेड भी डाल दी बिल्कुल सही जगह, बिल्कुल करेक्ट पोजीशन पे आपने ट्रेड डाल दी कि भाई यहां से यहां तक, आपने ट्रेंड के साथ भी काम कर लिया, आपने बाय पोजीशन कर रखी है, आपने दो महीने आगे वाले के अंदर बाय पोजीशन ले रखी है। तो डरने की अगर यहां पे भी बात है तो मैं कहना चाहूंगा कि trading नहीं करनी चाहिए, समझ रहे हो। यह है तरीका काम करने का सबसे इजी सेगमेंट के अंदर, जिसको यूएसडी आईएनआर बोलते हैं। काफी लोग कहेंगे नीचे को टच नहीं हुआ, भाई कौन कह रहा नहीं टच हुआ, मत होने दो, अपने पप्पा का क्या जाता है, पैसे कमाना है हमको, हमें कोई ये थोड़ा ना टच करा के नीचे से बाय करना है। यूं तो आपको मान लो महीने में बाईस trading डेज होते हैं, मैं तो हमेशा बोलता हूं कि हम लोग काम भी करेंगे तो दस trading डेज करो, दस में से आठ trading डे भी ग्रीन चले गए, क्या दिक्कत है, सोचने की बात है। और सेफ्टी इतनी आपके मुंह से निकल जाता है, यार ये चीज तो पहले दिमाग में नहीं आई, ऐसा आप निफ्टी बैंक निफ्टी में करके दिखाओ, नॉट पॉसिबल. अगर आप करने की कोशिश करोगे तो आप खुद ब खुद फंस जाओगे। क्यों फंस जाओगे? मार्केट नीचे गिरेगी, कैसे पता लगाओगे कितनी गिरेगी, सोचने की बात आ जाती है। तो ये तरीका होता है जब मार्केट में हाई जोन को मार्केट टच करे, मैग्नेटिक जोन हमारा नीचे की तरफ हो, ठीक है, ये हमारा मैग्नेटिक जोन हो और यहाँ पे हमारा लो जोन हो, तो ये तरीका आपको काउंट किया जाता है जब हमारा इस तरीके की कोई कंडीशन बने। एंड ये बात ध्यान रखो, ये एक मिनट की कैंडल है इसलिए इतना हाई पर दिखाई दे रहा है, बाकी ऐसी कोई खतरनाक मूवमेंट नहीं आ गई, कोई ऐसी खतरनाक न्यूज़ नहीं आ गई। आपको जो यहाँ पे बोनस पॉइंट दिख रहा है ना, अभी मैं चाहूँ ना, देखो मैं अगर यहाँ पे चाहूँ अभी के अभी, सो ये वाला प्रॉफिट मैं बुक कर सकता हूँ। प्रॉफिट बुक कैसे कर सकता हूँ? कॉमन सी बात है, मैंने ऊपर से बांधा था ना, उसको बुक कर सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, बाईस सौ रुपये अकाउंट में आ जाएंगे। बट जब मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि शांति से बैठने से ज्यादा पैसे आते हैं, उधम मचाने की कोई भी खास जरूरत है ही नहीं, तो उड़ता तीर लेने की मेरी तो कोई शौक नहीं है मुझे, है ना। तो मैं क्या करूंगा, मैं चुपचाप बैठा हूँ। चुपचाप बैठा हूँ, क्यों बैठा हूँ भाई? देखो अभी मार्केट अगर कल को मार्केट गैप अप खुल गई, काफी लोग कहेंगे गैप अप खुल गई तो भाई मेरा मानना यह है कि मार्केट को अभी थोड़ा सा नीचे की तरफ जाना चाहिए। और नीचे की तरफ कहाँ जाना चाहिए? अभी हमारा सपोर्ट जोन तिरासी वाला ज्यादा अच्छा दिख रहा है, तो वहां तक के इसको जाने की हाई प्रोबेबिलिटी होनी चाहिए, ठीक है। मैं तो ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। उस कंडीशन में क्या होगा कि मार्केट अगर नीचे की तरफ आ रही है तो मैं तो अपने लोअर जोन पर ट्रेड एग्जिट करूंगा सेल को, वापस नीचे आने पर क्या करूंगा, एवरेजिंग का सहारा लूंगा, मैं एवरेजिंग का सहारा लूंगा। सो ये तरीका रहने वाला है। अब मान लो कल को मार्केट यहाँ से ऊपर भाग जाती है, यहाँ पे हमने देखा चौवालीस पे, ये वाला चौवालीस वाला जोन है, ये वाला जोन, यहाँ तक के आने पर यहाँ से मार्केट ऊपर भाग जाती है। तो एक बात बताओ, पचहत्तर लॉट मेरे बाय साइड पर है और पचहत्तर लॉट मेरे सेल साइड पर है, ठीक। तो अपने पप्पा का जा क्या रहा है, सोचने की बात है। मैं तो वैसे भी आज के हाई जोन पे एग्जिट कर देता ना अपनी ट्रेड को, सोचने की बात है, मतलब कॉमन सेंस लगाओ, मैं तो एग्जिट कर देता ना कि मेरा हाई जोन आ गया, कोई बात नहीं, एग्जिट कर दिया। अपने पापा का क्या जाएगा, मार्केट ऊपर जाएगी, बाय में प्रॉफिट होगा, सेल में उतना ही लॉस होगा, और लॉस हमारा बंद चुका है। कैसे बंद चुका है मैंने दिखाया ना आपको, इतना ही रहने वाला है, सात हजार ही है, सिंपल सी बात है। सो उस कंडीशन में मुझको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इसी तरीके से कल मार्केट खुलती है और खुलने के बाद में मार्केट इसी जोन पर खुली यहाँ पे ही खड़ी रह जाती है, तो भी भाई अपने पापा का कुछ नहीं जाता, जो अभी चल रहा है वही चलता रहेगा।
थर्ड कंडीशन मतलब फर्स्ट कंडीशन ये, सेकंड कंडीशन ये और थर्ड कंडीशन नीचे वाली कंडीशन। थर्ड कंडीशन ये बन जाती है कि मार्केट कल गैप डाउन खुलती है और गैप डाउन खुलने पर इतनी गैप डाउन खुल जाती है, यहाँ तक आ जाती है, नीचे तक के धड़ाम से गिर जाती है और ये हमारा लो जोन था, ठीक, जो कि हम कह ही रहे थे कि मार्केट नीचे जानी चाहिए, मालिक नीचे जा नीचे जा, बट वो जा नहीं रही थी, हमारी बात सुन ली उसने। चलो जी, तो उस कंडीशन में मैं क्या करूंगा, लो जोन पे जाकर अपनी सेल वाली ट्रेड को सेल वाली ट्रेड को जो 75 लॉट है इसमें प्रॉफिट दिखेगा उसको मैं एग्जिट कर दूंगा। लोग कहेंगे नीचे आने पर अजी बाय वाली ट्रेड में लॉस भी तो दिख रहा है जी, अजी वो नीचे से जब ऊपर की तरफ रिकवरी करेगा तो प्रॉफिट भी तो आपको मिलेगा, आपके पड़ोसी को थोड़ा ना मिलेगा। सोचने की बात है। दूसरी बात आ जाती है, आपको ज्यादा टेंशन हो रही है कि बहुत ज्यादा नीचे गिर गया जी, अरे भाई यहाँ पर तो आपको एवरेज करने की अपॉर्चुनिटी है मेरे भाई, एवरेज करो ना, इसको रोक कौन रहा है आपको। सोचने की बात है, बुद्धि का सदुपयोग करना है। निफ्टी बैंक निफ्टी के ऑप्शंस में काम करते हुए तो हम लोग एवरेज करते हुए सोचते नहीं है, बट यहाँ पर सोच रहे हैं जो हमारी देश की करेंसी है। मैं ये बात अब हर video में बोलूंगा कि जो हम काम कर रहे हैं ना, ये यूएसडी आईएनआर, मेरे मालिक ये पता है क्या है, ये आपके बैंक अकाउंट और मेरे बैंक अकाउंट में जो पैसा रखा है उसकी वैल्यू डेली चेंज होती है और उसी चेंजेस को हम देख रहे हैं। आज यूएसडी आईएनआर ऊपर की तरफ भागा, इसका मतलब आपका जो आईएनआर है वो कमजोर हुआ। कल ये नीचे की तरफ आएगा, इसका मतलब है आपका आईएनआर मजबूत हुआ। सो ये कोई लाइक कहीं दूसरे ग्रह से आई हुई चीज नहीं है, ये आपका ही तो पैसा है और ये हर उन इंसान का पैसा है जो गली के लुक्कड़ पे काम कर रहा है, मजदूरी कर रहा है, बिजनेस कर रहा है, ये उसी का ही तो पैसा है मेरे भाई। उसकी वैल्यू डेली डेली चेंज होती है और हम लोग उस चेंज के ऊपर गेम खेलने की कोशिश करते हैं, बस सिंपल सी बात है। और ये तो इंडियन मार्केट है, आप इंटरनेशनल मार्केट में जाओगे तो और भी देख पाओगे। अभी आप देखो यहाँ पे ये नीचे की तरफ गिरेगा तो नीचे की तरफ गिरने पर क्या हो रहा है, ये वाला लॉट जो है इसके अंदर मुझको प्रॉफिट बढ़ने चालू हो जाएंगे, ठीक है। प्लस ये नीचे की तरफ गिरेगा तो इसमें मुझे लॉस देखने चालू हो जाएंगे, बट मेरा जो लॉस है वो उतना ही रहने वाला है, 7000 के आसपास का। ये बात ध्यान रखना। क्यों रहने वाला है, मैंने बीच के गैप को बांध दिया। अभी मार्केट नीचे गिरेगी तो मुझे यहाँ पर प्रॉफिट दिखेगा और उस प्रॉफिट को मैं कब बुक करूंगा, जब मेरी जोन स्ट्रेटजी के तहत जब मेरी जोन स्ट्रेटजी के तहत मुझे मेरे लोअर जोन पर, लो जोन के पास मेरा प्राइस दिखाई देगा, तो मैं ये वाली ट्रेड को एग्जिट करूंगा और इस वाली ट्रेड को चाहूं तो एवरेज करूंगा, वरना वेट करना चाहूं तो नीचे से ऊपर तक आने के लिए मैं वेट करूंगा। ये तरीका रखना चाहिए। और ये तरीका ना मैं कहता हूं आप बड़ी क्वांटिटी में मत जाओ, आप पहले पता है खुद से करने की कोशिश करो मेरे भाई, खुद से करने की, खुद से करने की कैसे, आप दो लोट में ट्राई करो। आपको कौन कह रहा है कि आप सौ लॉट में ट्राई करो, आप दो चार लॉट में ट्राई करोगे ना, आपको खुद ब खुद अंदाजा लग जाएगा कि यार ये वाली स्ट्रैटेजी मेरे दिमाग में पहले क्यों नहीं आई। सिंपल फंडामेंटल कॉन्सेप्ट यूज होता है इसके अंदर। अब देखो काफी सारे लोग कहेंगे कि भाई आपने यहाँ पे इसको पहले नीचे की तरफ देखो, नीचे की तरफ टच नहीं किया। भाई मेरे, मैं भी तो इंसान ही हूँ ना, सिंपल सी बात है, मैं भी तो प्रैक्टिस ही कर रहा हूँ ना, कोई ऊपर से थोड़ा ना आया हूँ कि रातों रात मेरे सपने में आते हैं भगवान जी और कहते हैं मालिक आज नीचे का जोन हमारा ये रहने वाला है, तैयार हो ट्रेड करने के लिए। ऐसा तो नहीं होता ना। सो आपको भी बात समझनी है कि अगर हमने ट्रेड देखी और यहाँ तक के आया, एक पैसा रह गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर हायर टच कर गया तो ये कर लो, लोअर टच कर गया तो बाय कर लो, क्या जाता है अपने पप्पा का। हाँ, यहाँ पे एक चीज़ और कर सकते थे। अब देखो मान लीजिए मैं यहाँ पे काउंटर ट्रेड नहीं करना चाहता, ठीक है। सो उस कंडीशन में अगर मेरी कोई बाय ट्रेड ऑलरेडी पड़ी हुई थी और मेरा हायर जोन टच हो जाता है, सो उस कंडीशन में देखूंगा ये जोन कहाँ बैठ रहा है। ये बैठ रहा है 83.5000 इसके नज़दीक। सो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं 83.50 की कॉल को सेल कर सकता हूँ। और सेल करने पर क्या होगा, जब कल मार्केट गैप डाउन जाएगी और गैप डाउन जाकर अपने लोअर जोन को टच करेगी, तब मैं इसके प्रॉफिट को बुक कर लूंगा, ठीक। और अगर मार्केट सोचिए यहां से ऊपर भागना चालू कर जाती है, सो आपने जो कॉल को सेल किया है प्लस सेम क्वांटिटी आपकी बाय है, तो आपको लॉस नहीं हो सकता। इस बात को दिमाग में बिठा लीजिएगा, लॉस तो नहीं होगा ना। एक अपॉर्चुनिटी बन गई आपके लिए कि मार्केट अगर नीचे की तरफ खुल गई तो मुझे सेल वाली साइड पे भी प्रॉफिट दिख जाएगा, जो मैंने ऑप्शन सेल किया है। किसको सेल किया है मैंने, 83.50 की कॉल को सेल किया। तो ये तरीका हुआ लाइक हमारे इस चीज़ पर काम करने का। और ये फिर बोलना चाहूँगा, ये चीज़ केवल और केवल इंट्राडे में काम करती है। जोन स्ट्रेटजी का मतलब है ओनली फॉर इंट्राडे पर्पस। हाँ, ये आपकी मदद कर सकती है इस चीज़ को लेकर कि भाई आज का लो क्या हो सकता है। मैं फिर बोलूंगा, आप रियल ट्रेड मत करो, आप पेपर ट्रेड करो। समझो पहले कि काम होता कैसे है। कॉमन सी बात है, अगर आप काम को समझ पा रहे हो, आप समझ पा रहे हो कि न्यूज़ कैसे एनालाइज की जाती है, क्या चीज़ें होती हैं, तभी तो आप काम कर पाओगे। अदरवाइज यही चीज़ें रहने वाली है। अब मैं तो चाहता हूं कि ये नीचे की तरफ लुढ़क जाए, मैं चाहता हूं कि नीचे की तरफ लुढ़क गए, और नीचे की तरफ कहां तक आए वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। नीचे की तरफ आए 83.34 तक। अगर ये अभी के अभी नीचे यहाँ तक आ जाता है तो मैं अपने, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं ट्रेड एग्जिट कर दूंगा और फिर से वेट करूंगा कल मार्केट खुलने का। और अपने जो नए जोन होंगे जो स्ट्रैटेजी के तहत बनाए जाएंगे उन्हीं का यूज़ करते हुए हम लोग वेट करेंगे कि क्या चीज़ें हो सकती हैं, किस तरीके से काम करना है, क्या-क्या तरीका होना चाहिए, क्या होना चाहिए, ये चीज़ कल डिसाइड होगी। अब जैसे कल को मार्केट खुलती है, मार्केट खुलने के बाद में मुझे दिखाई दिया ये नीचे तक नहीं आया, यहीं खुला रह गया। यहीं खुलने पर मेरा लोअर जोन बिल्कुल यहीं खड़ा हुआ है, यही मेरा लो जोन है, जहाँ पे ये खुला है ना, यही मेरा लो जोन है और ये मेरा हाई जोन है, ठीक। और मुझे दिखा कि यहाँ मेरे ऊपर की तरफ मैग्नेटिक जोन है, तो मैं समझ जाऊंगा कि मार्केट ना ऊपर की तरफ जा सकती है। मुझे एक पिक्चर क्लियर हो गई। तो मैं क्या करूंगा, जैसे ही लो जोन पे प्राइस आएगा तो मैं अपनी जो सेल वाली ट्रेड है, चाहे उसमें मुझे प्रॉफिट ना चल रहा हो, वही 3000 जो चल रहा है वही चल रहा हो, तो मैं सेल को प्रॉफिट बुक करूंगा और बाय को खुला छोड़ दूंगा, क्योंकि हाई प्रोबेबिलिटी होगी कि मेरे मैग्नेटिक जोन तक मार्केट आ जाए। सो ये तरीका रहेगा। अभी भी आप देख रहे होंगे कि मैग्नेटिक जोन को कितना ज़्यादा कह सकते हो ये चीज़ सपोर्ट करती है, बार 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 उस जगह पर आती रहती है, रीज़न है उसके पीछे, सिंपल सी बात आती है। सो I wish यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई होंगी। किसी को कोई भी माइंड में क्वेश्चन है, स्पेशली किस चीज़ को लेकर, जोन स्ट्रैटेजी, अगर किसी को जोन स्ट्रैटेजी रिलेटेड क्वेश्चन है तो ये नंबर है nine eight three seven four eight two eight nine zero. Second number है eight zero seven seven five two one zero four three. आप इनमें से किसी भी नंबर पे, स्पेशली इस वाले नंबर पे कीजिएगा, जोन स्ट्रैटेजी लिख सकते हो, आपको बेसिक डिटेल शेयर कर दी जाएंगी, आप इजीली कंटिन्यू कर सकते हो। आप पेपर ट्रेड करो या फिर दो लॉट के साथ, दो या चार लॉट के साथ में ट्राई करके देखो। ये दो स्ट्रैटेजी, पहली हो गई जोन स्ट्रैटेजी, दूसरी स्ट्रैटेजी हो गई काउंटर ट्रेड। ठीक, काउंटर ट्रेड स्ट्रैटेजी भी काफ़ी अच्छे से वर्क करती है, कहाँ पर, स्पेशली यूएसडी आईएनआर के अंदर। ये कहीं और काम नहीं करेगी, ये बात ध्यान रखना। ठीक, मैं चाहूँ, बताया ना मैंने आपको, मैं चाहूँ अभी के अभी भी इसको एग्जिट कर सकता हूँ, अभी के अभी थ्री थाउजेंड कम नहीं होते। और ये तो मेरा लॉस ऑलरेडी दिख रहा था ना, ये तो मेरा बाय साइड पे पड़ा हुआ है, मुझे कोई टेंशन नहीं है, दो महीने का टाइम है। अगर मैं इसमें भी टेंशन लेने लग गया तो फिर तो हो गया काम, है ना, फिर तो मुझे trading करने छोड़ देनी चाहिए। सो I wish यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई होंगी। आप इजीली क्या कर सकते हैं, ये नंबर जो दिए गए हैं इनके ऊपर जाके ये वाला नंबर है, इस पर आप मैसेज कर सकते हो। किसी के माइंड में कोई भी क्वेश्चन हो तो यहाँ पर मैसेज करो। एंड काउंटर ट्रेड स्ट्रैटेजी ये हुई और जोन स्ट्रैटेजी ये हुई, और ये दोनों स्ट्रैटेजीज केवल और केवल यहाँ पर ही यूएसडी आईएनआर में ही काम करने वाली हैं, कहीं और ये काम नहीं करती हैं। काफ़ी सारे लोग गलती क्या कर रहे हैं, हम तो जीबीपी में करेंगे, जेपीवाई में करेंगे, यूरो में करेंगे। अरे भाई मैं ट्राई कर चुका हूँ यार, मैं ये चीज़ें कर रहा हूँ, मुझे इस चीज़ की प्रैक्टिस है, मैं देख रहा हूँ क्या गड़बड़ हो सकती है वहाँ पे, समझ रहे हो। वहाँ की प्रॉब्लम अलग है, बट यूएसडी आईएनआर की प्रॉब्लम नहीं है, वो सॉल्यूशन है सबके लिए। और सबसे ईजी सेगमेंट में इसको इंप्लीमेंट करना चाहिए मेरे हिसाब से। काउंटर ट्रेड जो बात करें ना, हम लोग क्या करते हैं, जो Forex इंटरनेशनल trading की जाती है उसके अंदर इसका भरपूर फायदा उठाया जाता है। अपने लॉस को बांध देना या फिर कह सकते हो एक बड़े ट्रेंड को कैच करना है तो वहाँ पे हम लोग ये चीज़ यूज़ करते हैं। रही जोन स्ट्रैटेजी, तो ये स्ट्रैटेजी केवल और केवल केवल और केवल इंट्राडे में वर्क करती है और इंट्राडे में एक पिक्चर क्लियर करने के लिए वर्क करती है कि मालिक मार्केट आज अप जा सकती है, मार्केट आज डाउन जा सकती है, मार्केट आज साइडवेज रह सकती है, और इतना भी पता लग जाए तो मार्केट में काम करना काफ़ी आसान हो जाता है। I wish यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई होंगी। जिसने भी video अंत तक देखा, यहाँ पे आप मैसेज करो। एंड एक चीज़ और कर सकते हो आप, लाइक मेरी वेबसाइट है, ये वेबसाइट Explosive Trades, नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाली हुई है, आप जाके वहाँ पे भी कंटिन्यू कर सकते हो। जो भी इंसान वहाँ पे जाएगा वहाँ पे भी मैंने ये सारी चीज़ें शेयर की हुई हैं, आप इजीली यहाँ पे जाके कंटिन्यू कर सकते हो जोन स्ट्रैटेजी को। बाकी किसी के माइंड में किसी भी तरीके का कोई क्वेश्चन है तो नंबर मैंने दिया हुआ है, थोड़ा सा लेट रिप्लाई हो सकता है क्योंकि मेरी तबीयत खराब होने के कारण मैं ढंग से रिप्लाई नहीं कर पा रहा हूँ एंड सबको मुझसे ही बात करनी होती है, थोड़ी मेरी प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है। सो आप प्लीज़ इसको वेट कीजिएगा, मैसेज करने के बाद में थोड़ा सा वेट कीजिए, आपको रिप्लाई जल्द से जल्द मैं करने की कोशिश करूंगा दोस्तों, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट video के अंदर। I wish मैंने अच्छे से आपको एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग देने की कोशिश की होगी कि काउंटर ट्रेड कैसे काम करते हैं और जोन स्ट्रैटेजी कैसे काम करती है फॉर इंट्राडे पर्पस एंड कैसे आप इससे अपनी स्किल्स को इंप्रूव कर सकते हैं, ठीक है। सो इसी के साथ आज की video बंद करता हूँ दोस्तों।